नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आप भली भांति अवगत हैं कि प्राथमिक विद्यालय में प्रत्येक महीना के तीसरा शनिवार को VSS अर्थात विद्यालय शिक्षा समिति की बैठक तथा अंतिम शनिवार को अभिभावक शिक्षक की बैठक की जाती है। इस वीडियो के माध्यम से विद्यालय शिक्षा समिति की बैठक के लिए प्रोसीडिंग किस प्रकार से लिखा जाता है, इसे जानने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे ऊपर में बैठक संख्या ज़रूर लिखेंगे। तो जितनी भी हो बैठक संख्या यहाँ पे लिख देंगे। सपोज कीजिए कि आपकी बैठक संख्या सत्रह है तो यहाँ पे सत्रह लिख देंगे और प्रारंभ करेंगे इस प्रकार से लिखना कि आज दिनांक इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस सोमवार को, यानी इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस को जिस दिन है इसे यहाँ पे ब्रैकेट में लिख देंगे, को पूर्व सूचना के आधार पे, यानी कि इस बैठक के पहले एक VSS की सूचना पंजी होती है, उस सूचना पंजी में प्रत्येक VSS के सदस्य को सूचना दी जाती है। तो वहीं पे यहाँ कहा गया है कि पूर्व सूचना के आधार पर प्राथमिक विद्यालय, जो आपका प्राथमिक विद्यालय है यहाँ पे लिख देंगे। सपोज कीजिए कि प्राथमिक विद्यालय धौरी है तो धौरी लिख देंगे। यानी कि जो आपका प्राथमिक विद्यालय या तो नवसृजित प्राथमिक विद्यालय या तो मध्य विद्यालय है उसको यहाँ पे लिख देंगे। के प्रांगण में पत्रांक एस एस ए ऑब्लिक अठारह सौ उन्नीस दिनांक अठारह आठ दो हज़ार तेईस, यानी कि इससे रिलेटेड, यानी कि यह जो VSS की बैठक है इससे संबंधित बीच-बीच में शिक्षा विभाग के द्वारा सूचना दी जाती है और एक आवश्यक बैठक बीच-बीच में, यानी जो विशेष रूप से बैठक होती है उसको आहूत की जाती है। तो यह विशेष बैठक है, उसी से संबंधित इसमें सारी प्रोसीडिंग की बातें लिखी गई है। तो दिनांक अठारह आठ दो हज़ार तेईस बिहार शिक्षा परियोजना परिषद जिला कार्यालय बांका के पत्र के अनुसार से दिनांक इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस को विद्यालय शिक्षा समिति की बैठक का, यानी कि की बैठक का आयोजन किया गया। इस बैठक की अध्यक्षता, यानी कि बैठक की अध्यक्षता विद्यालय शिक्षा समिति के सचिव श्रीमती, यानी जो सचिव हैं या तो फिर सदस्य के द्वारा भी बैठक आप आयोजित कर सकते हैं, उसकी अध्यक्षता कर सकते हैं, या तो फिर जो अध्यक्ष हैं या तो उनके सदस्य हैं, सचिव हैं, यानी जो हो उसके द्वारा अध्यक्षता किया जा सकता है। तो यहाँ पे VSS के सचिव श्रीमती, यानी कि जो सचिव हैं, यहाँ पे सचिव देखिए उषा देवी लिखा गया है एक नंबर में, तो यहाँ पे लिख देंगे, यानी आपका जो सचिव हो वही लिखेंगे, उषा देवी के द्वारा की गई। इस बैठक में VSS के निम्न हस्ताक्षरित सदस्यों ने भाग लिया। अब इसके बाद सदस्य का नाम है और यहाँ पे पद है और हस्ताक्षर है, तो सदस्य में से क्रम संख्या के अनुसार से लिख देंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और यहाँ पे सदस्य का नाम पहले से आप लिख लेंगे। तो उषा देवी यह सचिव हुई, यह पद हो गया। फिर अनिल प्रसाद अध्यक्ष हुआ, रिंकू देवी सदस्य हुई, माला देवी सदस्य है, प्रिया देवी सदस्य हुई, निर्मला देवी सदस्य हुई, प्रिया कुमारी बाल संसद यानी बाल संसद का सदस्य भी लेना है इसमें। फिर खुशी कुमारी या सहायक शिक्षिका यानी कि जो वरीय शिक्षक है वह भी विद्यालय शिक्षा समिति के सदस्य के रूप में जाने जाते हैं। अब इसके बाद जो VSS के सदस्य उस दिन उस बैठक में उपस्थित हुई उनका यहाँ पे सिग्नेचर करवा लेंगे, यानी सभी का यहाँ पे हस्ताक्षर हो जाएगा। यदि सपोज कीजिए कि आपने सभी को सूचना दिया लेकिन कुछ ऐसे सदस्य हैं जो उपस्थित नहीं हो पाई, तो उन्हें छोड़ देना है। जब हस्ताक्षर हो जाए तो इसके बाद आगे हम लोग इसको इस प्रकार से उस VSS की जो पंजी है उसमें मेंशन करेंगे कि उपरोक्त हस्ताक्षरित विद्यालय शिक्षा समिति के सदस्यों के बीच प्रभारी प्रधानाध्यापक के द्वारा निम्नलिखित प्रस्तावों को रखा गया। आप को जो जरूरी प्रस्ताव हो समय समय पे आप उन प्रस्ताव को जोड़ते चलेंगे। तो प्रस्ताव संख्या एक है, इसमें प्रस्ताव संख्या एक में इस प्रकार से लिखा गया है कि ग्रामीण त्यौहार तथा खेती गृहस्थी का कार्य प्रारंभ होने पर विद्यालय में छात्र छात्राओं की उपस्थिति कम हो जाती है, इस पर भी विशेष रूप से चर्चा की गई। यानी कि जब खेती गृहस्थी का कार्य प्रारंभ हो जाता है ग्रामीण क्षेत्र में तो उस समय बहुत सारे छात्र छात्राओं की उपस्थिति में कमी हो जाती है, तो उस पर विशेष रूप से चर्चा करना है VSS के सदस्यों के साथ। तो यह भी एक प्रस्ताव के रूप में रखा गया है। आपको जो उचित लगे आप अपने अनुसार से, आप अपने वो सुविधा के अनुसार से, यानी कि देख रहे हैं कि विद्यालय में क्या-क्या चीज़ की असुविधाएं हो रही है, दिक्कतें हो रही है, उस अनुसार से विद्यालय शिक्षा समिति के सदस्यों के साथ आप उन चर्चाओं को, उन बिंदुओं को रख सकते हैं। अब देखिए प्रस्ताव संख्या दो की चर्चा हम लोग करते हैं। प्रस्ताव संख्या दो, प्रभारी प्रधानाध्यापक द्वारा प्रत्येक छात्र छात्राओं के अभिभावकों से मिलकर बच्चों को प्रतिदिन विद्यालय भेजने से संबंधित बात पर चर्चा की गई। यानी कि जब उपस्थिति घटी, प्रस्ताव संख्या एक में कहा गया था कि खेती गृहस्थी या तो कोई वैसा विशेष रूप से पर्व त्यौहार आ जाता है तो उस समय विद्यालय यदि खुला हो तो बच्चों की उपस्थिति घट जाती है। तो इस स्थिति में प्रस्ताव संख्या दो में कि प्रभारी प्रधानाध्यापक द्वारा प्रत्येक छात्र छात्राओं के अभिभावकों से मिलकर बच्चों को प्रतिदिन विद्यालय भेजने से संबंधित बात पर चर्चा की गई। इसके बाद प्रस्ताव संख्या तीन में है कि बिहार सरकार शिक्षा विभाग के पत्रांक चौवन सौ आठ दिनांक दस आठ दो हज़ार तेईस के आधार पर कक्षा एक से तीन के छात्र छात्राओं के अभिभावकों के साथ दिनांक 26 आठ 2023 को अभिभावक शिक्षक संगोष्ठी का आयोजन किया जाएगा। इस पर VSS के सदस्यों के बीच चर्चा की गई। यानी याद कीजिए कि 26 आठ दो हज़ार यानी छब्बीस अगस्त 2023 को एक विशेष अभिभावक शिक्षक संगोष्ठी का आयोजन किया जाना था, जिसमें एक से तीन के कक्षा के छात्र छात्राओं के अभिभावकों के साथ बैठक की जानी थी, जिसमें निपुण भारत यानी कि जो एफएलएन बुनियादी भाषा और बुनियादी संख्या ज्ञान से संबंधित कक्षा एक और तीन के छात्र छात्राओं के अभिभावकों के साथ और उन छात्राओं के साथ कुछ गतिविधि का आयोजन किया जाना था। तो उसी से रिलेटेड उस पत्र में कहा गया था कि इसके पहले VSS की एक बैठक आहूत आपको करनी है, तो उसी से संबंधित यह प्रोसीडिंग लिखा गया है। उसके बाद प्रस्ताव संख्या चार है, अभिभावक शिक्षक संगोष्ठी के पूर्व विद्यालय में विद्यालय भवन एवं परिसर की सामान्य साफ सफाई कराई जाएगी। इस पे भी चर्चा हुई। विद्यालय के सभी संसाधनों को सुव्यवस्थित किया जाना है। यानी बैठक से यानी कि छब्बीस आठ दो हज़ार तेईस में जो बैठक अभिभावक शिक्षक संगोष्ठी से रिलेटेड था, तो उसके पहले विद्यालय में क्या-क्या, उसके पूर्व विद्यालय में क्या-क्या कार्यक्रम करना है, साफ सफाई करनी है, विद्यालय में जितने भी संसाधन है उसको सुव्यवस्थित करना है, इत्यादि पे चर्चा की गई। इसके बाद प्रस्ताव संख्या पाँच है, अभिभावक शिक्षक संगोष्ठी के लिए अभिभावकों को एक पृष्ठ का हस्तलिखित आमंत्रण पत्र दिया जाएगा, इस पर भी चर्चा की गई। उसके बाद प्रस्ताव संख्या पाँच के बाद यदि आपके अनुसार से कुछ और प्रस्ताव होना चाहिए तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं और प्रस्ताव को उसमें शामिल करके यानी कि जो ज़रूरी बातें हैं विद्यालय शिक्षा समिति के सदस्यों के साथ चर्चा का विषय बना सकते हैं। और जब प्रस्ताव समाप्त हो जाए तो अंत में इस प्रकार से लिखेंगे, उपरोक्त प्रस्तावों को प्रभारी प्रधानाध्यापक के द्वारा सभी VSS के सदस्यों के बीच रखा गया। अंत में आगे कोई भी प्रस्ताव नहीं रहने के कारण अध्यक्ष महोदया के द्वारा सभी प्रस्तावों को पारित कर दिया गया एवं सो धन्यवाद यानी कि धन्यवाद ज्ञापन के बाद बैठक की कार्रवाई अगले बैठक तक समाप्त कर दी गई। अंततः यहाँ पे प्रभारी प्रधानाध्यापक का हस्ताक्षर हो जाएगा, उसके बाद जो मोहर है यहाँ पे लगा देंगे। उसके बाद इस साइड में, बाएं साइड में सचिव का हस्ताक्षर होगा, यानी वह अपना हस्ताक्षर कर देंगे और यहाँ भी सचिव का जो मोहर होगा यहाँ पे लगा देंगे। तो इस प्रकार से इस वीडियो के माध्यम से हम लोग देखें कि VSS यानी कि विद्यालय शिक्षा समिति की बैठक के लिए प्रोसोडिंग किस प्रकार से लिखा जाता है और प्रस्ताव को आप किस प्रकार से अपने सुविधा अनुसार से यानी कि विद्यालय में जो कमियां दिखी आपको उस कमी को दूर करने के लिए ऐड कर सकते हैं। इन सारी बातों को हम लोग समझें। बस आज के वीडियो में इतनी ही चर्चा करने के लिए हम लोग उपस्थित हुए थे। मिलते हैं अगले वीडियो में पुनः एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।